Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखेंगे पर्यावरण अध्ययन और पर्यावरण अध्ययन में ये हमारा एक प्रैक्टिस सेट होगा जिसमें हम तीन प्रैक्टिस सेट दे चुके हैं। आज जो हम करने वाले चौथी प्रैक्टिस सेट होगी। मैंने यहाँ लिखा नहीं, देखिए ईवीएस में ईवीएस प्रैक्टिस सेट ये हमारी चौथी होगी और यहाँ पे हमने 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को लिया है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने प्रश्नों को, देखते हैं एक एक करके अपने सारे प्रश्न। पहला प्रश्न हमने लिया है पैरा एक्सी एसिटिल नाइट्रिक यानी कि पीएएन क्या है? तो ये एक प्रकार का वायु प्रदूषक है, ये वायु को प्रदूषित करता है। दूसरा प्रश्न है कि राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ये प्रश्न अक्सर आपके पर्यावरण वाले पोर्शन में आ सकता है और आता भी है। राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र महाराष्ट्र के नागपुर में है। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे लिखा है महाराष्ट्र के नागपुर में है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर वायुमंडल में ओजोन परत हमारी रक्षा किन किरणों से करता है? तो सूर्य से आने वाली जो पराबैंगनी किरणें हैं इन्हें अवशोषित करता है ओजोन और ये वायुमंडल की इससे रक्षा करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन देख रहे हैं, आपका उत्तर देख रहे हैं कि पराबैंगनी किरणों से। दूसरा प्रश्न है वायुमंडल में कौन सी गैस सर्वाधिक पाई जाती है? तो नाइट्रोजन गैस सर्वाधिक पाई जाती है, आप जानते हैं। अगला प्रश्न देखिए, आकाश नीला किसके कारण दिखाई देता है? तो जो आप जानते हैं प्रकाश का जो प्रकीर्णन होता है उस प्रकीर्णन के कारण हमें आकाश नीला दिखाई देता है। अगला प्रश्न है कि विश्व पर्यावरण दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, अक्सर एग्जाम में आता भी है, पाँच जून को मनाया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण पृथ्वी का तापमान बढ़ता है या घटता है? ये आपसे पूछ रहा है कि बढ़ता है या फिर घटता है। तो आपको पता है ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण जो पृथ्वी का टेम्परेचर है वो बढ़ बढ़ रहा है और इसके परिणाम स्वरूप जो हमारे ग्लेशियर है वो भी पिघल रहे हैं। अगला प्रश्न है पर्यावरण का दुश्मन किस वृक्ष को कहा जाता है? तो यूकेलिप्टस, जिसे दूसरी भाषा में सफेदा भी कहा जाता है, पर्यावरण का दुश्मन कहलाता है। क्यों कहलाता है? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पानी ऑब्जर्व करता है और इस, और इसके आसपास का जो एरिया होता है वो उसमें से पानी की जो मात्रा है वो समाप्त हो जाती है, इसके कारण इसे पर्यावरण का दुश्मन कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि चिपको आंदोलन के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? तो देखिए चिपको आंदोलन सुंदरलाल बहुगुणा ने चलाया था और वृक्षों के बचाने के लिए ये चलाया गया था। तो आप जान सकते हैं कि यहाँ पे जो चिपको आंदोलन चलाया गया था वो वनों की सुरक्षा या वनों वृक्षों की सुरक्षा के लिए था। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पे कि फोटोकॉपी मशीन या जीरोक्स कॉपी जब आप करवाते हैं तो वो जो मशीन होती है उस मशीन से कौन सी गैस उत्पादित होती है या कौन सी गैस निकलती है? तो वो ओजोन गैस निकलती है जिसका सूत्र ओ थ्री है। ठीक है, आगे देखिए, विश्व वन्य जीव कोष, ध्यान दीजिएगा, विश्व वन्य जीव कोष द्वारा प्रतीक के रूप में किस पशु को लिया गया? तो आपको पता है ज्वाइंट पांडा लिया गया है। ज्वाइंट पांडा है लेकिन पशु कौन सा है? पांडा ही है, लेकिन वो ज्वाइंट लिया गया है, तो यहाँ से आपका उत्तर हो जाएगा पांडा। अगला प्रश्न देखिए, भारत का कौन सा राज्य टाइगर राज्य या टाइगर स्टेट के रूप में माना जाता है? तो वो एमपी है, यानी कि मध्य प्रदेश, जहाँ पे जो टाइगर रिजर्व है बहुत ज़्यादा है। भारत में सबसे ज़्यादा जो टाइगर रिजर्व है वो आपको एमपी में ही मिलेंगे। अगला प्रश्न है कि वन महोत्सव किसने प्रारंभ किया था? तो के एम मुंशी ने वन महोत्सव प्रारंभ किया था। अगला प्रश्न देखिए, विश्व वन्य संरक्षण कोष, देखिए विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका स्विट्जरलैंड में स्थित है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे याद रखिएगा। सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी गैस कौन सी, यानी कि जो ओजोन परत है उसको सबसे ज़्यादा क्षीण करने वाली गैस कौन है, यानी कमज़ोर करने वाली गैस कौन सा है? तो वो है सी एफ सी, यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन। आगे देखिए, आगे प्रश्न है, भारत में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? तो आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हो कि भारत में जो सबसे कम वर्षा होती है वो राजस्थान में होती है, और यही कारण है कि वो एरिया आपका शुष्क रह जाता है। अगला प्रश्न है कि भूतल पर सी एफ सी का प्रयोग कहाँ होता है, यानी कि भूतल यानी कि जो हम इस वक्त जिस सतह पे रह रहे हैं, तो यहाँ पे सी एफ सी जो गैस है उसका प्रयोग कहाँ कहाँ होता है? तो वातानुकूलरों में, यानी कि जो एयर कंडीशनर्स हैं उसमें होता है, रेफ्रिजरेटर में होता है, हेयर स्प्रे आता है उसमें होता है, और जो आपकी सेविंग क्रीम आती है उसमें भी होता है, और जो विविध प्रकार के सौंदर्य के प्रसाधन हैं उनमें भी सी एफ सी गैस का प्रयोग किया जाता है। आगे देखिए, आगे है ग्रीन हाउस प्रभाव का प्रत्यक्ष परिणाम क्या होगा? ये भावी के लिए पूछ रहा है, लेकिन उसका प्रत्यक्ष जो प्रभाव वो इस वक्त भी देखने को मिल रहा है। क्या हो रहा है? हमारे ग्लेशियर पिघल रहे हैं, पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ रहा है, जिसके परिणामस्वरूप ग्लेशियर पिघल रहे हैं। अगला प्रश्न है कि भारत में वृक्षों का आदमी किसे कहा जाता है? जाहिर सी बात है जो वृक्षों का संरक्षण करता होगा उसे ही वृक्षों का आदमी कहा जाएगा। तो सुंदरलाल बहुगुणा, जिन्होंने अपना समस्त जीवन वृक्षों की सेवा में बिताया है, इसके कारण इन्हें वृक्षों का आदमी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, और इस वीडियो का ये लास्ट प्रश्न है, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका ये प्रश्न है। तो पृथ्वी दिवस आज का 22 अप्रैल को मनाया जाता है। तो फ्रेंड्स ये प्रश्न आपको कैसे लगे एक बार हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।